Good morning to everyone. चलिए, my name is Mohsin Sayyed. So what we are going to today study, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? Today we are going to study our first topic of history standard 10, the rise of nationalism in Europe. Europe में नेशनल राष्ट्रवाद की शुरुआत, ये आज का हमारा पहला टॉपिक है। स्टैंडर्ड 10th हिस्ट्री एनसीईआरटी का, यह हिस्ट्री का हमारा पहला लेसन है। आज हम इस पे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो टॉपिक शुरू करने से पहले हम जानते हैं इंट्रोडक्शन में हम क्या देखेंगे, इस लेसन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, आगे कौन-कौन सी चीज़ें नेशनलिज्म के लिए ज़रूरी है, which things were impact and put influence in nationalism in overall Europe country, Europe nation, ठीक है। तो आइए सबसे पहले जानने से पहले हम देखते हैं इंट्रोडक्शन, ठीक है। Nationalism in Europe, nationalism in Europe कौन-कौन से देशों में नेशनलिज्म इन यूरोप की शुरुआत हो गई, और सिर्फ यही नहीं, फ्रांस, जर्मनी, इटली और इटाली, ब्रिटेन, बस वो भी छो-, जो छोटे-मोटे देश जो उस वक्त यूरोप कंट्रीज़ में थे उनके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं, किस तरह से यहाँ पे नेशनलिज्म की शुरुआत हुई, how the nationalism started here, begin here. Then emergence of nation state. अब यहाँ पे मैंने अंडरलाइन किया है, आप देख सकते हैं nation state. Yes, what do you mean by nation state? ये नेशन स्टेट क्या है? नेशन स्टेट वो होता है जिस जोग्राफिकल रीजन के प्रति हमारा एक इमोशन, अ, अटैचमेंट होता है, हमारे इमोशंस, हमारे सेंटिमेंट्स उस, अ, जगह से जुड़े हुए रहते हैं, उसे हम कहेंगे नेशन स्टेट, ठीक है। अंडरस्टूड, नेशन स्टेट, अ, समझ में आया। Then emergence of nation state replacing multinational dynasty empire in Europe of, uh, Europe, कि किस तरह से नेशन स्टेट या, या तो हम कह सकते हैं कि मॉडर्न स्टेट की शुरुआत हो गई, और जो मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, मोनार्कियल जहाँ पे राजा महाराजाओं का जो राज्य था, they replacing multinational dynasty empire Europe, okay, they replacing monarchical form of government replacing by whom, nation state, modern state, ठीक है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से एक डायनास्टी, एक मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट खत्म हो गया और वहां पे <clears throat> डेमोक्रेटिक नेशन या तो नेशन स्टेट की <clears throat> शुरुआत हो गई, सॉरी, ओके, अंडरस्टूड। इसके बारे में हम जानेंगे। Then how this things evolve, ये सारी चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। देन चैलेंजेस, सबसे बड़ा और एक मुद्दा चैलेंजेस। उस वक्त चैलेंजेस क्या थे, किस वक्त की बात कर रहे हैं हम? बात कर रहे हैं नेशनलिज्म इन यूरोप। जब नेशनलिज्म इन यूरोप शुरुआत हुआ तो उस वक्त वहाँ पे क्या-क्या चैलेंजेस थे, उसके बारे में भी हम इस लेसन में पढ़ने वाले। Understood, yes. Then painting of Frederick Sorio. अब जो हमारा लेसन शुरुआत होता है, हमारे जो टॉपिक की शुरुआत होती है इस लेसन की, वो सबसे पहले एक फेड-, पेंटिंग से शुरुआत होती है। वो पेंटिंग 14 सॉरी 1848 में फेडरिक सोरियो नामक एक पेंटर ने वो पेंटिंग बनाई थी फोर सीरीज वाली, ठीक है। उस पेंटिंग से हमारे इस लेसन की शुरुआत होती है। अब उस पेंटिंग के बारे में भी हमको जानना है कि वो क्या था, कि जो फेडरिक सोरियो ने एक सपना, एक विजुअलाइजिंग ड्रीम देखा था, जैसा कि आप टेक्स्ट बुक में अगर आपके सामने है तो आप देख सकते हैं, he visualize his dream, which dream imagination he, which dream he imagination, he imagined the dream of world democratic, dream of worldwide democratic and uh, social republic. उन्होंने ये सपना देखा था, ठीक है। इस बारे में भी हम पढ़ेंगे कि हमारी वो पेंटिंग जो फेडरिक सोरियो ने दी है कि वो क्या बता रही है। कि उस पेंटिंग में आप देख सकते हैं एक लंबी कतार में man and women, women of America, Europe nations and America country shows there how they going there, है ना। एक होमेज दे रहे हैं वो जो प्रतीक है, जो इमेज स्टेच्यू है, वो क्या है, एक स्वतंत्रता का प्रतीक है। अब वो प्रतीक वही क्यों है, क्योंकि अगर आपको थोड़ा सा नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि जो वहाँ के आर्टिस्ट थे, जो कलाकार थे, पेंटर्स थे, वो स्वतंत्रता की प्रतीक एक महिला में मानते थे, एक महिला को स्वतंत्रता, स्वतंत्रता की प्रतीक मानते थे। So that's why they homage towards then and passes away from that. वो भी बारे, उस बारे में भी हम पढ़ने वाले। तो ठीक है, जो हमारी पहली शुरुआत होती है इंट्रोडक्शन से, हम क्या देखेंगे इसमें कि किस तरह से NATIONALISM IN EUROPE शुरुआत हो गई फ्रांस, इटली, जर्मनी, ब्रिटेन में। Then the emergence of nation state replacing multinational dynasty, किस तरह से नेशन स्टेट, नेशन स्टेट मैंने कहा कि वो जोग्राफिकल एरिया जहां से हमारे इमोशन सेंटिमेंट्स जुड़े हुए रहते हैं, हाँ है ना। Modern state also it is, it is now days it is called modern state. Then how they replacing multinational dynasty empire of Europe, कि किस तरह से मोनार्कल फॉर्म खत्म हो गया और मोनार्कल, मोनार्कल फॉर्म खत्म होकर वहाँ पे डेमोक्रेटिक नेशंस की स्टैब्लिशमेंट हो गई, स्थापना हो गई। इन सारी चीज़ों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं इस लेसन में। Then क्या क्या वहाँ पे चैलेंजेस थे, उस वक्त चैलेंजेस क्या फेस कर रहे थे, NATIONALISM के वक्त क्या चैलेंजेस थे उसके बारे में, और जो पेंटिंग है फेडरिक सोरियो ने जो बताई है, इन सभी के बारे में हम जानने वाले एक लेसन में, ठीक है। तो हम अपने अगले लेसन में क्या पढ़ेंगे, हम अगले लेसन में हमारे लेसन की शुरुआत करेंगे हमारे फर्स्ट पॉइंट से। Thank you, thank you very much.